Square root अगर निकालना हो और वो भी Division method से, तो यह बच्चों को बहुत परेशान करता है। और यह सिर्फ आपकी ही परेशानी नहीं है, जो आपके सीनियर्स हैं क्लास नाइन्थ में, टेंथ में या और अपर क्लासेस में, अगर आप उनसे भी पूछेंगे ना तो ज़्यादातर स्टूडेंट्स को इसमें डाउट ही रहता है। मैं सभी की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन ज़्यादातर को इसमें आज भी डाउट ही होगा। आप पूछ के देखना उनसे एक बार। लेकिन आप मत घबराइए, क्योंकि मैं आज आपको अश्योर करता हूं कि इस वीडियो के अंत तक आप इस Division method पर मास्टरी कर लेंगे। और ना ही सिर्फ मास्टरी कर लेंगे, आप अपने फ्रेंड्स को भी इस मेथड को सिखा सकेंगे। लेकिन हाँ, वीडियो थोड़ा लंबा जरूर हो सकता है, लेकिन प्लीज आप अंत तक जरूर देखना, तभी आपको पूरा फायदा मिल पाएगा। ठीक है, तो चलिए Exercise 5.4 से Question number 1 करेंगे और चैप्टर का नाम है squares and square root. Question है find the square root of each of the following numbers by division method. हमें यहाँ square root निकालना है Division method से, और जैसा कि इस मेथड का नाम है Division method, तो जब हम इसका square root निकालेंगे तो कुछ ऐसा लगेगा जैसे कि हम डिवाइड कर रहे हैं। ठीक है, आसान है, चलिए करेंगे इसे। तो पार्ट फर्स्ट है 2304। तो देखिए जैसे हम डिवाइड करते हैं ना, उसी तरह से हम इसको लिख लेते हैं। इस तरह से लिख दिया 2304। अब देखिए स्टेप वन, ध्यान रखना इस स्टेप को जो जो मैं बताता जाऊं। फर्स्ट स्टेप में हमें क्या करना होता है, लास्ट से राइट हैंड की तरफ से हमें क्या करना है, इसके पेयर बनाने होते हैं, यानी जोड़ा बनाना होता है दो दो के। तो एक पेयर तो बन गया ये, एक पेयर बन गया हमारा ये। अगर कोई अनपेयर्ड रहता यानी यानी कि यहाँ पर एक डिजिट और होती तो उसको हम सिंगल लेते। हम क्या करते हैं, अब हमें यहाँ ऐसा नंबर लिखना है कि उस नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पे 23 आए या फिर इससे थोड़ा सा कम रह जाए। देखो मैं यहाँ पे आपको नंबर लिख के दिखाता हूँ। जैसे 3 नंबर लेंगे तो 3 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 9 आएगा। तो देखो 9 तो 23 से कम है ना, तो और कोई नंबर देखते हैं। तो चलो 4 ट्राई करते हैं। तो 4 इंटू फोर क्या आएगा, 16। हमें ध्यान रखना है जो नंबर लेंगे उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है। 16 आया, इससे थोड़ा सा कम है, चलो 5 ट्राई करके देखते हैं। तो 5 इंटू फाइव क्या आएगा, 25। ठीक है, तो 25 हमारा ज्यादा हो जाएगा, तो हमें 5 नहीं लेना है, हमें क्या लेना है, 4। ठीक है, तो यहाँ हम 4 लिख लेंगे और 4 को ऊपर 4 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। 4 4 जा कितना आ जाएगा, 16। ठीक है, माइनस लगाएंगे और इसको हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। 23 में से 16 घटा दो, कितना आएगा, यहाँ आ जाएगा 7। ठीक है, 7 आया। अब ध्यान रखना है नेक्स्ट स्टेप कि जो हमने ऊपर लिखा उसको इधर इसके नीचे लिख करके जोड़ देंगे, साइन लगा देंगे प्लस का और जोड़ देंगे। 4 प्लस 4 8 आ जाएगा और साथ में डैश लगा देना, इस चीज को नहीं भूलना है आपको। डैश का मतलब क्या है, देखो डैश का मतलब यहाँ एक नंबर और लेंगे, वो क्या नंबर होगा वो हम देखेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना है, जो माइनस करने के बाद ना जो ऊपर नंबर थे ना, पूरा का पूरा पेयर इसको उतार लेना है। माइनस किया 7 आया, जो ऊपर का जो पूरा पेयर था नेक्स्ट पेयर 0 4 उसको उतार लेना है। ध्यान रखना डिवाइड में तो हम सिंगल नंबर उतारते थे, लेकिन Square root निकालें Division method से तो पूरा का पूरा पेयर उतारना है, एक जोड़ा उतारना है, दो नंबर का पूरा उतार लिया यानी कि जीरो फोर। अब ये नंबर हो गया सेवन जीरो फोर। इसके बाद देखिए जो हमने यहाँ डैश लगाया था ना, यहाँ हमें एक नंबर पुट करना है और इसके साथ मिलकर ये टू डिजिट नंबर बन जाएगा। इस टू डिजिट को हमें उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो हमने यहाँ लिखा था। सपोज मैं यहाँ पर अगर लिखता हूँ फाइव तो ये नंबर बन जाएगा एट्टी फाइव। देखो मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको लिख के दिखाता हूँ, ये नंबर बन जाएगा एट्टी फाइव। सपोज मैं यहाँ फाइव लिखता हूँ तो ये नंबर बन जाएगा एट्टी फाइव। फिर एट्टी फाइव को फाइव से ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और एट्टी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करने पर उतना आना चाहिए कि सेवन जीरो फोर आ जाए या इससे थोड़ा सा छोटा रहे, ज्यादा नहीं आना चाहिए। तो एट्टी फाइव को अगर फाइव से करते तो देखो क्या आता है, फाइव फाइव है twenty five, two carry, five eight forty, forty और टू फोर टू फाइव, यानी कि तो फोर ट्वेंटी फाइव आया जो कि इससे छोटा है, तो यहाँ फाइव लिखने से काम नहीं बनेगा। चलो एट लिख कर देखें, अगर यहाँ एट लिखता हूँ तो ये बन जाएगा एट्टी एट और एट्टी एट को फिर हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो हमने यहाँ नंबर लिखेंगे, ठीक है। तो एट लिखेंगे तो एट्टी एट को हम एट से ही मल्टीप्लाई करेंगे, क्या आएगा देखिए एट एट या सिक्सटी फोर यानी सिक्स कैरी, एट एट या सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर और सिक्स कितना हो जाएगा सेवन जीरो फोर, ठीक है। वही हमें नंबर चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ तो मैंने इत्तेफाक से ये नंबर ला दिया, आपको क्या करना है ऐसी ट्राई करके देखना है, कोशिश करना है कि इसके जितने से ज्यादा करीब पहुंचो उतना ही हमारा आंसर जल्दी निकल आएगा, ठीक है। तो 88 यानी कि यहाँ हमने 8 लिखा तो 88 बन गया, 88 को हम 8 से ही मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि यहाँ हमें लिखना पड़ेगा 8, ठीक है। तो 88 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना, करके देख लिया है हमने, कितना आ गया सेवन जीरो फोर। लाइन खींचेंगे और माइनस का साइन लगा के इनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, आंसर आया हमारा जीरो। तो देखो यही इसका square root आ गया। तो हम क्या लिखेंगे इस तरह से, square root हम निकालें टू थ्री जीरो फोर का और आंसर हमारा कितना आ गया। देखो यहाँ पर ना टू छुपा हुआ होता है square root में, यहाँ टू छुपा हुआ होता है अंदर की तरफ, लेकिन हम वो लिखते नहीं है, अंडरस्टूड है कि square root है तो यहाँ पर टू ही होगा। आंसर कितना आ गया फोर्टी एट, ठीक है। इस तरह से पार्ट फर्स्ट हमारा कंप्लीट हो गया। पार्ट सेकंड है फोर फोर एट नाइन, इसका square root निकालना है। तब हम क्या करेंगे, उसी तरह से हमने यहाँ पर लाइन खींची, यानी कि जो Division method का जो जिस तरह से बनाना होता है वो बनाया, फोर फोर एट नाइन हमने यहाँ लिख लिया, ठीक है। क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप हमारी होती है कि लास्ट से यानी कि राइट साइड से लेफ्ट की तरफ हम यहाँ पेयर बनाते हैं। तो एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, कोई हमारा अनपेयर्ड नहीं रहा। अब हमें क्या करना है, यहाँ हमें ऐसे नंबर से डिवाइड करना है कि जिस नंबर को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पे या तो 44 आए या इससे थोड़ा सा कम रह जाए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो चलिए अगर हम यहाँ पर लेते हैं सपोज फाइव लेता हूं मैं, देखो फाइव अगर लेता तो फाइव इंटू फाइव क्या आता, ट्वेंटी फाइव आता, जो कि फोर्टी फोर से कम रह जाता। अगर सिक्स लेता, सिक्स इंटू सिक्स क्या आता, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स भी फोर्टी फोर से कम है। सेवन ट्राई करें, देखो क्या आएगा, seven into seven forty nine आ जाएगा, जो कि ज्यादा हो जाएगा फोर्टी फोर से। फिर सेवन नहीं लेना है, हमें क्या लेना है, सिक्स। तो सिक्स यहाँ लेंगे और सिक्स ही हम ऊपर लिखेंगे, तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स। फोर्टी फोर में से थर्टी सिक्स को माइनस कर देंगे, कितना बचेगा यहाँ पर फोर्टीन में से सिक्स, तो ये बचेगा एट। ठीक है, यहाँ से कैरी ले लेंगे ना, तो फोर्टीन, तो फोर्टीन में से सिक्स माइनस करेंगे तो एट, और यहाँ पर तो कैरी दे चुके हैं तो यहाँ कुछ नहीं बचा, थ्री में से थ्री जीरो, तो ये बचा हमारा रिमाइंडर बचा एट। अब क्या करना है हमें, नेक्स्ट जो पेयर है ना उस पूरे को पूरे, उस पूरे पूरे पेयर को उतार लेना है, यानी कि एट्टी नाइन, एट तो माइनस करके आया और ये जो ऊपर जो पूरा एट्टी नाइन है, एट्टी नाइन को हमने यहाँ पे लिख दिया। और क्या करना है, जो हमने ऊपर लिखा था यानी जो क्वोशेंट था उसको हमें यहाँ पर लिख देना है और प्लस कर देना है। सिक्स प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, ट्वेल्व, और साथ में मत भूलना कि डैश लगाना है। ठीक है, अब वन टू यानी ट्वेल्व बन गया, ट्वेल्व के आगे एक ऐसा नंबर लिखना है कि जब ये थ्री डिजिट बन जाएगा तो उस थ्री डिजिट को जो नंबर हमने यहाँ लिखा उसी से मल्टीप्लाई करना है, और मल्टीप्लाई करने पे एट एट नाइन के बराबर आ जाए या इससे थोड़ा सा कम रह जाए। ठीक है, अगर बराबर नहीं आ पाता तब हम थोड़ा सा कम लेंगे, ज्यादा नहीं लेना है। ठीक है, तो हमने यहाँ लिखा वन टू है, तो सपोज मैं वन टू के आगे अगर नंबर ले लेता हूँ यहाँ पे सपोज थ्री, तो वन ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, तो वन ट्वेंटी थ्री लिखा। अब वन ट्वेंटी थ्री यानी कि थ्री लिखा तो वन ट्वेंटी थ्री को थ्री से ही मल्टीप्लाई करना है, तो वन ट्वेंटी थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं क्या आएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। देखिए मैंने आपको यहाँ पे समझाने के लिए थ्री लिया, हालांकि नंबर तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या लेना चाहिए था। देखो लास्ट में हमें जो नंबर चाहिए होता है ना उसी तरह से हमें नंबर लेके देखते हैं, चेक करते हैं। जैसे थ्री इंटू थ्री क्या होता, नाइन आता, इस तरह से हमें चेक करना होता है। इसलिए सबसे पहले हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया, लेकिन छोटा आ रहा है कोई बात नहीं, बड़ा नंबर लेके देखते हैं। देखो अगर हम फोर लेंगे वन ट्वेंटी फोर, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, वन स्पेस पर सिक्स आएगा तो बात नहीं बनेगी। एक काम करते हैं वन ट्वेंटी सेवन लेते हैं। ठीक है, आप अपने हिसाब से, अपने सहूलियत के हिसाब से नंबर को यहाँ ले लेकर देखना, इतना आए या इससे थोड़ा सा कम रहे। ठीक है, मैंने वन ट्वेंटी सेवन लिया, सेवन क्यों लिया अभी आपको समझ में आ जाएगा। सेवन से हम जब क्या होता है फोर्टी नाइन, यानी वंस प्लेस पर मिल गई हमें नाइन और वंस प्लेस पर हमें नाइन ही चाहिए था, इसलिए हमने पहले सेवन से ट्राई किया, पहले थ्री से किया, थ्री थ्री नाइन आ रहा था, यहाँ नाइन चाहिए था, फिर हमने सेवन से किया, सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन तो नाइन ये फोर कैरी, सेवन टू जब फोर्टीन, फोर्टीन और फोर कितना हो जाएगा एटीन, एटीन का एट वन कैरी, सेवन वन या सेवन, सेवन और वन एट, तो एट एट नाइन देखो आ गया ना, वन ट्वेंटी सेवन को सेवन से एट एट नाइन आ गया, यानी कि हमें यहाँ नंबर लेना है क्या सेवन, सेवन यहाँ लिखा ऊपर भी सेम नंबर लिखेंगे तो 127 बन गया। 127 को 7 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, 889, 889। रिमाइंडर आ गया हमारा 0 और हमारा ये सॉल्व हो गया। ठीक है, तो square root हमने निकाल लिया किसका, हम यहाँ लिख देंगे root over four four eight nine. Answer कितना आ गया हमारा, ये आ गया 67। आ गया समझ में। चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। पार्ट थर्ड में है 3481। तो तरीका हमारा वही है, हमने 3481 को अंदर लिख लेना है। ठीक है, अब हमें फिर से लास्ट से, यानी कि जो हमारी फर्स्ट स्टेप है वो यही होती है कि लास्ट से इधर से हम पेयर बनाते हैं। एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, हमें पेयर में ही लेना होता है। तो यहाँ एक ऐसा नंबर लें कि उस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करने पर या तो 34 आए या थोड़ा सा कम रहे। सपोज मैं अगर यहाँ लेता हूँ 5, तो 5 को 5 से मल्टीप्लाई करूंगा, जैसे 5 5 जो 25 होगा ना, तो 34 से तो कम है, 6 लेना चाहिए था क्या, चलो 6 भी चेक करके देख लेते हैं। 6 को अगर यहाँ लेता तो 6 इंटू सिक्स क्या आता, 36, जो कि 34 से बड़ा होता, तो इसलिए हमने 6 नहीं लिया, तो 5 लिया, 5 5 जा कितना 25, 34 में से 25 को माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 9। ठीक है, 9 बचा। अब हमें नेक्स्ट पेयर को उतार लेना है। 81 था तो लिख लिया हमने यहाँ 81, और साथ में क्या करना है, जो हमने ऊपर लिखा था उसके नीचे, यानी जिससे डिवाइड किया था उसके नीचे लिख करके जोड़ देना है। कितना आएगा, 5 और 5 कितना, 10 आ गया, और साथ में डैश लगा देना है। ये बहुत जरूरी स्टेप है, इसको अगर गलत करोगे तो पूरा का पूरा आंसर हमारा गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, चलो ये था 10, 10 के आगे हमने डैश लगाया। यहाँ कोई अगर नंबर लिखूंगा तो ये 3 डिजिट नंबर बन जाएगा। इस 3 डिजिट नंबर को जो डिजिट हमने यहाँ लिखी उसी से मल्टीप्लाई करना है और 981 आए या इससे थोड़ा सा कम रहे। ठीक है, चलो अगर मैं यहाँ 1 लेता तो 101 को 1 से मल्टीप्लाई करता, तब 981 से थोड़ा सा कम रहता, क्योंकि 101 को 1 से करेंगे तो 101 ही आता, तब ऑब्वियसली हमारा इतना बराबर नहीं आता। अगर यहाँ 9 लूँ तब क्या रहेगा, देखो अगर मैं 109 लेता हूँ, ये 10 तो था, अगर मैं यहाँ, मैंने यहाँ नंबर लिया 9 तो 109 बन गया। अब 9 से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो 9 क्यों लिया अभी आपको क्लियर हो जाएगा। 9 9 जा होता है 81, 81 का 1 और 8 कैरी, 9 0 जा 0, 0 और 8 कितना 8 हो गया, और 9 1 जा 9। अब आपको समझ में आ गया मैंने क्यों लिया था, क्योंकि देखो 9 9 जा 81 आएगा, यानी वन प्लेस पर हमें 1 मिल जाएगा और हमें 1 ही चाहिए था, तो हमें सबसे पहले उसी को ट्राई किया। तो हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखा हमने 9, तो 109 को 9 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 981, माइनस करके आ गया हमारा रिमाइंडर 0, तो ये हमारा रूट आ गया, यानी कि रूट आ गया 3481 का। 3481 हमारा क्वेश्चन था, आंसर कितना आ गया इसका? आंसर आ गया हमारा 59, ठीक है, इसका आंसर। अच्छा एक बात और, ये जो पार्ट है ना इसको आप जो है ना रफ में कर सकते हो। ये जो पार्ट है ये मैंने आपको सामने इसलिए करके दिखाया ताकि आपको ज्यादा क्लियर हो जाए क्वेश्चन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पार्ट करेंगे। नेक्स्ट पार्ट है पार्ट फोर्थ। यहाँ पर देखिए तीन डिजिट का नंबर है 5 टू 9। अब इसको कैसे करेंगे, देखिए करने का उसका त-, इसका तरीका भी सेम है। क्या 5 टू 9 को हमने अंदर लिखा। अब देखिए यहाँ हमें पेयर कैसे करेंगे, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में तो हमें पेयर ही बनाना होता है ना, तो लास्ट से यानी राइट साइड से लेफ्ट की तरफ पेयर बनाते हैं। एक पेयर तो बन गया हमारा ये। अब ये जो पार्ट रहा ना ये अनपेयर्ड रहा, कोई दिक्कत नहीं, इसको भी हम एज ए पेयर काउंट करेंगे और नंबर हम लेंगे हमारा 5। तो यहाँ पर वो नंबर लेना है कि उस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 आए या थोड़ा इससे कम रहे। अगर मैं यहाँ सपोज 2 लेता हूँ तो 2 को 2 से ही मल्टीप्लाई करूंगा तो 2 2 जा 4, 5 से थोड़ा कम रहेगा। 3 लेता तो 3 इंटू 3 9 हो जाता, जो कि इससे ज्यादा हो जाता। तो नंबर लेंगे हम 2, तो 2 2 जा 4 और 5 में से 4 को माइनस करेंगे कितना बचेगा 1। नेक्स्ट क्या होता है कि हमने जो नेक्स्ट जो पेयर है उसको उतारना होता है। 29 है तो हमने यहाँ पर उतार लिया, क्या नंबर बन गया 129। अब क्या करेंगे, जो हमने ऊपर लिखा था उसको हमने इसके नीचे जिससे डिवाइड कर रहे थे उसके नीचे लिखकर जोड़ना होता है। तो 2 प्लस 2 कितना हो गया, 4 हो गया, और उसके साथ ही हमें डैश लगाना होता है, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पर एक ऐसा नंबर लिखें कि जब ये 2 डिजिट नंबर बन जाएगा, क्योंकि एक डिजिट का तो है ये, एक और लिखेंगे तो 2 डिजिट नंबर, नंबर बन जाएगा। तो उस 2 डिजिट नंबर को हमें उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है जो हमने यहाँ लिखा था। सपोज अगर मैं यहाँ लिखता हूँ 3, तो नंबर बन जाएगा 43। चलो मैं यहाँ पे आपको एक बार मल्टीप्लाई करके बताता हूँ। 43 बन जाएगा, 4 तो ये था जो हमने यहाँ लिखा, 3 हमने यहाँ पे अपनी मर्जी से लिखा। 43 को क्या करेंगे, 3 से ही मल्टीप्लाई करेंगे, तो 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, आ गया ना 129, ठीक है। वही तो हमें चाहिए था। अगर 4 से या 5 से करते तो थोड़ा ज्यादा आया था, या 1 से या 2 से करते थोड़ा कम आता, ठीक है। तो कितना आ गया 129। तो 3 हमने यहाँ लिख दिया और 3 ही यहाँ लिख दिया। कितना आ गया यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पर, 43 को 3 से मल्टीप्लाई किया तो 129। रिमाइंडर आ गया हमारा 0, रिमाइंडर 0 आ गया तो क्वेश्चन का, अ, मतलब क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। तो रूट 529 की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई 23, ठीक है। तो हमने square root निकाल लिया 529 का। नेक्स्ट पार्ट करते हैं। पार्ट फिफ्थ में नंबर है 3249, तो इसको हम वैसे ही लिख लेते हैं 3 2 फोर नाइन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, चलो पहले नीचे तक खींच देता हूँ। अब हमें पेयर बनाने होते हैं, तो लास्ट से पेयर बना लेंगे, तो ये तो पेयर में है, तो ये 49 और ये 32 पेयर बन गए। अब हमें यहाँ ऐसा नंबर लिखना है कि उसको उसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पर 32 आए या थोड़ा सा कम रहे, ठीक है। अगर मैं 6 लेता हूँ तो 6 को 6 से ही मल्टीप्लाई करूंगा, तो 6 6 जा 36, जो कि इससे ज्यादा हो जाएगा, तो 6 नहीं लेंगे, 5 लें। देखो 5 को 5 से करते हैं, 5 को 5 से करेंगे, 5 5 जा 25, बात बन जाएगी क्योंकि इससे थोड़ा छोटा ही चाहिए। तो 32 में से 25 माइनस करेंगे तो ये बच जाएगा 7, 7 माइनस करके इतना ही आएगा ना 7। अब हमें नेक्स्ट पेयर है उसको उतारना होता है, लिख लिया हमने 49। अब जो ऊपर लिखा था उसके इधर यहाँ पर लिख करके प्लस कर देना होता है। 5 और 5 कितना हो जाएगा 10, 10 आ गया। अब डैश लगाना है, डैश लगाना मत भूलना ताकि इससे आपको याद रहता कि यहाँ कोई नंबर मिसिंग है, यहाँ कोई नंबर लिखना है हमें। तो 10, ठीक है, 10 हमने ऐसे लिखा। सपोज मैं यहाँ लेता हूँ सपोज 3, तो 103 बन जाएगा। 10 को 3 को 3 से मल्टीप्लाई करें तो देखो कम आएगा इससे, लेकिन फिर भी चलो कर देते हैं, 3 3 9 3 2 0 3 1 3, 309 कम आया ना। तो हम यहाँ क्या नंबर लें, चलो मैं 107 लेता हूँ, 107, क्योंकि 7 7 जा 49 होता है, वन स्पेस पर हमें चाहिए 9, तो 9 हमें यहाँ मिल जाएगा। 7 7 जा 49, 4 कैरी, तो आ गया हमारा 4 यहाँ पर, और 7 1 जा 7 आ गया ना, सेवन, सेवन फोर्टी नाइन। तो हम यहाँ, यहाँ लिखेंगे 7, तो 107 को 7 से मल्टीप्लाई किया हमने, आ गया 749, रिमाइंडर आया 0 और आंसर हमारा मिल गया। आंसर हम यहाँ लिख देंगे रूट थ्री टू फोर नाइन, और इसकी वैल्यू कितनी आ गई, इसकी वैल्यू आ गई 57, ठीक है, 57। चलिए इस वीडियो में हम पार्ट फिफ्थ तक ही रहने देते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है, कैसा भी आपको समझ में आया, नहीं समझ में आया, या इसके अलावा भी कोई डाउट है, तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। इसके जो बाकी के पार्ट है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करते हैं और आपका जो डाउट रहेगा ना उसको भी उसमें कवर कर लेंगे। आई होप कि आपको इस समझ में जरूर आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.